हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Gyanarth Academy यूट्यूब चैनल पर। आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं जो एलडीसी एग्जाम हुआ था 2018, उसका एनालिसिस करेंगे कि किस टॉपिक में कितने क्वेश्चन आए हैं और जो इस बार जो एग्जाम होने वाला है उसमें टॉपिक वाइज कितने क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन सा टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, कौन सा आपको ज़्यादा पढ़ना है, कौन सा कम मार्क्स का है, कौन सा ज़्यादा मार्क्स का है। ठीक है, तो अभी जैसे सीईटी का रिजल्ट आने ही वाला है, सीईटी का रिजल्ट आने के बाद में आपके जो एलडीसी का जो एग्ज़ाम होगा तो इतना टाइम मिलेगा नहीं कि आपको मैथ्स को आप पूरा इजीली कर सकते हो। तो आपको अभी से मैथ्स की एक टाइम के हिसाब से कि कितनी प्रिपरेशन करनी है, कौन से टॉपिक को कितना टाइम देना है, उस टाइप से आप अभी से यदि रेगुलर तैयारी करोगे तो लास्ट तक जो आपके 50 क्वेश्चन आते हैं एलडीसी में मैथमेटिक्स के, उतने क्वेश्चन आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे। और इतना ज़्यादा टफ पेपर नहीं होता है, जो मैथमेटिक्स के 50 क्वेश्चन आते हैं इतने ज़्यादा टफ नहीं होते हैं, बहुत ईजी और सरल पेपर आता है। ठीक है, यदि आप उसको अच्छे से तैयार करते हो, हर एक टॉपिक को, हर एक टाइप के क्वेश्चन करते हो, हर एक टाइप के प्रैक्टिस करते हो क्वेश्चन, तो आप इजीली उस चीज़ को तैयार कर सकते हो। ठीक है, तो मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक परफॉर्मा तैयार करके कि किस टॉपिक को आपको कितना तैयार करना है और उसमें से किस किस टाइप के क्वेश्चन पढ़ने हैं, वो भी मैंने आपके एनालिसिस किया है। पिछले जो 2018 में तीन पारी में जो पेपर हुए थे वो तीन पारी के पेपर मैंने एनालिसिस किए है, उस हिसाब से आपको किस टॉपिक को कितना तैयार करना है। ठीक है, आपके पास में सिलेबस तो होगा ही, उसी में से देखो जैसे ये है, ये मैंने आपके लिए बनाया है। फर्स्ट टॉपिक है आपका वैदिक पद्धति से वर्ग का वर्ग, वर्गमूल, आयतन। ये इस जगह आयतन नहीं है, ये है आपका घन और घनमूल। इसको थोड़ा करेक्शन कर लेते हैं अपन। इस जगह ये है आपका घन और घनमूल। ठीक है, सेकंड वाला है आपका गुणनखंड, गुणनकारक समीकरण, दो चर वाले रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण और लघु गुणक। ठीक है, ये थोड़ा आपके एडवांस मैथमेटिक्स का टॉपिक है। तो अब वहां पे क्या हुआ था, पिछली बार जो एलडीसी का पेपर था वो अलग-अलग शिफ्ट में हुआ था। ठीक है, एक ही पेपर नहीं हुआ था, अलग-अलग शिफ्ट में हुआ था। तो उससे जिन बच्चों का सेकंड शिफ्ट में या थर्ड शिफ्ट में था उनको ये फायदा हुआ कि जो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ उसको देख के उन्होंने इमेजिन कर लिया या अनुमान लगा लिया कि किस टॉपिक में से और किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, किस टॉपिक में से किस किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप ज्यादा अटेम्प्ट कर सकते हो। जैसे इस बार भी यदि होगा तो उसी टाइप से होगा शिफ्ट वाइज। तो शिफ्ट वाइज होने से क्या फायदा होता है, जैसे फर्स्ट पारी में जो एग्जाम हुआ, फिर नेक्स्ट पारी अगले संडे को होगी, तब तक आपके पास में इतना टाइम होता है कि आप उस पेपर को एनालिसिस कर लो, या नेक्स्ट डे हो तो भी आप इतना टाइम होता है कि आप उस चीज को एनालिसिस कर लो कि किस टॉपिक में से किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है और कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो आपके इसमें ज्यादा लंबा सिलेबस नहीं है, ये चार टॉपिक और तीन सात टॉपिक है टोटल, सात पार्ट में इसको डिवाइड कर रखा है, ठीक है। इन सात पार्ट में से किस पार्ट में से किस टाइप के और कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। अब देखो, फर्स्ट है आपका वैदिक पद्धति से वर्ग, वर्गमूल, घन, घनमूल, ठीक है। अब जैसे किसी नंबर का आपको स्क्वायर निकालना है या स्क्वायर रूट निकालना है, वर्ग निकालना है या वर्गमूल निकालना है, घन निकालना है या घनमूल निकालना है, ये आपके छह डिजिट तक का दिया हुआ है ना। इसमें आपको छह अंकों तक का ही पढ़ना है, ज्यादा नहीं करना है ना, छह अंक तक का। तो जैसे जरूरी नहीं कि आपको उसको वैदिक से ही करो, यदि उस क्वेश्चन में आपको मेथड पूछ लिया कि एक अधिक क्या होता है, एक न्यून क्या होता है, तो उस जगह तो मेथड आपको वैदिक आना जरूरी है। लेकिन यदि डायरेक्ट आपको पूछ लिया कि 729 का घनमूल क्या होगा या 64 का स्क्वायर रूट क्या होगा, वर्गमूल क्या होगा, तो आप इसमें जो अपन नॉर्मल मैथमेटिक्स यूज करते हैं उसी से अपन कर सकते हैं इसको इजीली, है ना। और इसमें जो आपके 2018 वाला जो एलडीसी का एग्जाम था, ये 2018 वाले एलडीसी के एग्जाम में जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था उसमें से चार क्वेश्चन आए थे इसके, और इसमें जो ज्यादा क्वेश्चन थे वो घनमूल के थे, ठीक है। और घनमूल में भी छह डिजिट तक के हैं, इससे ज्यादा आपको नहीं करना है। अब आपको इसमें थोड़ा कि इसमें भी आप टाइम वेस्ट ना करो, जैसे ऐसा होता है ना कि आपको कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट ना करें, इसके लिए आपको क्या करना है, एक से लेके तीस तक के वर्ग और एक से लेके तीस तक के संख्याओं के गण याद कर लेने हैं, ठीक है। तो ये याद होंगे तो आपका क्या होगा, जो मैथमेटिक्स की जो कैलकुलेशन है, जो भी कैलकुलेशन है उसको भी आप फास्ट कर सकते हो। तो कैलकुलेशन फास्ट होने से क्या होगा कि अपना जो टाइम है वो पेपर में बचेगा अपने पास में, है ना। जैसे किसी क्वेश्चन में अपन ने तीस सेकंड बचाए तो वो नेक्स्ट क्वेश्चन में यूज कर सकते हैं। जैसे ऐसा होता है ना कि हर एक क्वेश्चन में जरूरी नहीं कि सेम टाइम लगता हो, कोई क्वेश्चन होता है कि जो हार्ड हो पांच मिनट भी खा जाए, है ना। अब देखो नेक्स्ट, तो इसमें आपके फर्स्ट शिफ्ट में आए थे चार क्वेश्चन, सेकंड शिफ्ट में भी चार क्वेश्चन, और जो लास्ट वाली शिफ्ट थी उसमें ओनली दो ही क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो मैक्सिमम इस टॉपिक में से आपके कितने क्वेश्चन आ सकते हैं, चार। तो इसी टाइप से इस टॉपिक को आपको तैयार करना है। और इसमें ज्यादा चीजें भी नहीं है, क्या है, तीन चीजें हैं, चार चीजें हैं। एक तो किसी नंबर का वर्ग निकालना, एक वर्गमूल निकालना, एक घन निकालना और एक घनमूल निकालना, ठीक है। अब जरूरी नहीं कि इसमें आपको वैदिक से ही करो आप याद, लेकिन वहां पे यदि किसी मेथड का पर्टिकुलर आपको नाम वगैरह वो चीजें पूछ ली तो उसके लिए आपको वैदिक का पता होना चाहिए और इसको वैदिक से ही पढ़ाया जाएगा वैसे तो, ठीक है। लेकिन ये आपको याद रहेगा तो आप और अच्छे से कैलकुलेशन भी मैथमेटिक्स की कर सकते हो। और जो पिछले मैंने पेपर्स में क्वेश्चन देखे हैं उनमें तो यदि आप यही याद कर लेते हो तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका सेकंड वाला है गुणनखंड, गुणनकारक समीकरण, दो चर वाले रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण, ये सारी चीजें हैं टेंथ क्लास की मैथमेटिक्स के, ठीक है। ये जो लॉगरिथम है ये बेसिक मैथमेटिक्स का एक टॉपिक होता है, लॉग वाला जो आपने सुना होगा कभी, लॉग टेन बेस इस टाइप से। तो इसमें से आपके 2018 वाले जो एलडीसी का एग्जाम हुआ था उसमें फर्स्ट शिफ्ट में आया था आपके छह क्वेश्चन, सेकंड शिफ्ट में आए थे सात क्वेश्चन और लास्ट वाली शिफ्ट में इसके आठ क्वेश्चन आए थे। तो मैक्सिमम इस टॉपिक में से आपके आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। टोटल पेपर आपका पचास क्वेश्चन का है, उसमें से आठ क्वेश्चन इस टॉपिक में से आ रहे हैं। तो देखो फर्स्ट वाला जो वैदिक वाला था उससे थोड़ा ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। इसमें जो मैंने देखा इसमें एक तो कुछ जैसे मैंने ये लिख दिया x square plus six x plus nine इस टाइप से कि इसके फैक्टर क्या होंगे, इसके गुणनखंड क्या होंगे, और कोई समीकरण दे दी उसके कितने सॉल्यूशन होंगे, दो चर वाले रैखिक समीकरण देके दे दिया ये संगत है या असंगत है, कि रेखाएं प्रतिच्छेद करेगी या नहीं करेगी, और द्विघात समीकरण में कि इसका मूल वास्तविक होगा या आभासी होगा, किस टाइप का मूल होगा जो b square minus four A C से चेक करते हैं, और लॉगरिथम वाले में पर्टिकुलर वैल्यूज निकालनी, ठीक है, उस टाइप के क्वेश्चन आए हुए थे इसमें। लॉग के ज्यादा क्वेश्चन नहीं थे, उसमें एक आध क्वेश्चन होगा इसका, बाकी सब चीजें इनमें से क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो आपको इस टॉपिक को भी थोड़ा इंपॉर्टेंस देनी है आपको। फिर नेक्स्ट है आपका अनुपात समानुपात, इस जगह समानुपात है, ये है आपका समानुपात। अनुपात समानुपात, प्रतिशत लाभ हानि, सांझा साधारण ब्याज, चक्रवर्ती ब्याज और डिस्काउंट छूट। इस टॉपिक में से आपके आए हुए हैं, फर्स्ट शिफ्ट में आए थे बारह क्वेश्चन, फिर आए थे दस क्वेश्चन और फिर आए थे दस क्वेश्चन। अब देखो जैसे जैसे अपन नीचे चल रहे हैं ना, नीचे बढ़ रहे हैं, उस टाइप से क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ रहे हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में आपके चार क्वेश्चन आए थे फर्स्ट वाले टॉपिक से, सेकंड वाले में से छह और थर्ड वाले में से कितने आ रहे हैं, बारह क्वेश्चन आ रहे हैं। लेकिन इसमें एक चीज है कि ये जो सारे टॉपिक है ये किसके हैं, अंक गणित के हैं। ये ये वाले किसके हैं आपके, अंक गणित के हैं, ठीक है। अब अंक गणित वाले में क्या है कि अंक गणित वाले आर्ट्स वालों के लिए थोड़ा भी इजी रहता है ना। आर्ट्स वाले बच्चों में क्या होता है कि ये जो बाकी टॉपिक है ये सारे क्या एडवांस के हैं, और एडवांस उन लोगों के लिए क्या होती है, थोड़ी हार्ड होती है। लेकिन एडवांस में ये है कि कुछ चीजें जो आपको फिक्स याद रखनी है, जैसे कुछ चीजें आपने याद कर ली तो उससे आपका काम हो जाएगा। जैसे स्क्वायर वाले में ये याद कर लो, इससे काम हो जाएगा। गुणनखंड वाले में दो तीन टाइप ही है, ज्यादा इतने नहीं है, फिक्स दो टाइप होंगे, उस टाइप से आप गुणनखंड कर सकते हो।
दो चर वाले रैखिक समीकरण में तीन टाइप है कि इनके संगत होंगे या असंगत होंगे, उनका सॉल्यूशन किस टाइप का होगा, रेखाएं प्रतिच्छेद करेगी, रेखाएं समांतर होगी या रेखाएं संपाती होगी, इससे ज्यादा टाइप नहीं है। द्विघात समीकरण में फिर से तीन टाइप और लॉगरिथम में फिक्स एक दो जो उनके रूल्स है वो आपको याद रखने हैं, ठीक है। और इस टॉपिक को थोड़ा आपको अब देखो, इस वाले में क्या है, अनुपात समानुपात में से फिक्स है, एक दो क्वेश्चन आया हुआ है। जो परसेंटेज वाला है इसमें क्या है कि दो तीन क्वेश्चन तो फिक्स है और उसके साथ में जो आपका क्षेत्रफल और आयतन वाला जो टॉपिक है उसमें से क्या करा इन्होंने कि किसी आयत की लंबाई को इतने परसेंट बढ़ा दिया, चौड़ाई को इतना कम कर दिया तो आयत के क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि होगी, उससे रिलेटेड उससे रिलेट करके इन्होंने वहां से दो दो क्वेश्चन पूछे हैं हर एक एग्जाम में, ठीक है। तो उस टाइप के क्वेश्चन भी आपको क्या करने हैं, तैयार करने हैं। घनाभ के आयतन में भी इस टाइप से करा हुआ है, वर्त के परिधि, वर्त की त्रिज्या में दो परसेंट की बढ़ोतरी कर दी, कमी कर दी, उस टाइप के क्वेश्चन भी इन्होंने इस परसेंटेज को उससे कनेक्ट करके पूछे गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद में पार्टनरशिप, साधारण ब्याज, इनमें से भी एक एक क्वेश्चन पूछे हुए हैं और इसमें से थोड़े चांस कम है और आए हुए भी नहीं थे पिछले एग्जाम में क्वेश्चन, ठीक है। तो इस टाइप से इस टॉपिक को आपको क्या करना है, तैयार करना है। और इतना ज्यादा टफ नहीं है, ठीक है, जिस टाइप से बाकी एग्जाम में होता है उतना टफ नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका बेस ट्वेल्थ बेस पे है ना, तो उस टाइप से नहीं है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपके फोर्थ वाला टॉपिक, ये आपके एडवांस मैथमेटिक्स का है, ठीक है। इसमें क्या क्या दे रखा आपको, एक बिंदु पर बने कोण, रेखाएं, सरल रैखिक आकार, त्रिभुजों की सर्वांग समता, संगतता, समान त्रिभुज, कार्टेशियन निर्देशांक, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी के आंतरिक और बाह्य विभाजन। इस टॉपिक में से आपके नौ क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। फर्स्ट शिफ्ट में आए थे नौ, सेकंड वाले में भी नौ और थर्ड वाले शिफ्ट में कितने क्वेश्चन आए हैं इसमें से थर्टीन। अब देखो ये टॉपिक बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है, लिखा हुआ इतना ज्यादा है जैसे चार लाइन में, उतना बड़ा नहीं है, फिक्स है इसमें भी। जैसे एक ये लाइन बना दी मैंने, ठीक है, ये पॉइंट है, इस पॉइंट के चारों ओर 360 डिग्री का कोण, इस लाइन के ऊपर 180 डिग्री का कोण। अब इसमें मैंने इसको डिवाइड कर दिया तो इधर कितना कोण बन रहा है, इधर कितना कोण बन रहा है, ये इसके कौन सा कोण होगा, शीर्षाभिमुख होगा। इस टाइप से ये आपको कौन से टाइप रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे, ये एक्स हो जाएगा तो ये कितना होगा, इस टाइप से क्वेश्चन बनेंगे इस पे, ठीक है। एक तो ये हो गया रेखा और कोण पे, बहुत ज्यादा टफ नहीं, इजी सा है ना। और नेक्स्ट है इसमें त्रिभुज, त्रिभुजों की सर्वांग समता की कौन कौन सी सर्वांग समता होती है, इस त्रिभुज में ये भुजा इतनी है तो इस वाले में कितनी होगी, कौन कौन से रूल्स होते हैं, भुजा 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 उस टाइप से, ठीक है। आर एच एस रूल, सर्वांग समता के तीन चार रूल्स होते हैं उस टाइप से, ठीक है।
फिर है कार्टेशियन निर्देशांक। अब ये एक छोटा सा टॉपिक होता है कार, कार्तीय निर्देशांक। देखो इसमें क्या होता है, इस टाइप से, ये आपने ग्राफ वाला देखा होगा ना, जो अपन इसको जो ग्राफ बोलते हैं, X, X dash, Y, Y dash. अब इसमें ये इसका फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ चतुर्थांश, ये चार चतुर्थांश होंगे इसके। इन चारों चतुर्थांश में कौन सा x कहाँ पॉजिटिव होता है, कहाँ नेगेटिव होता है, ये सब चीजें सिंपल सिंपल से क्वेश्चन दिए हुए हैं। इसमें दोनों x पॉजिटिव, x और y पॉजिटिव होता है, इसमें x नेगेटिव y पॉजिटिव, इसमें दोनों नेगेटिव होते हैं। ये भी पूछा हुआ कि x और y दोनों नेगेटिव कौन से चतुर्थांश में होते हैं, इतने सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। इस वाले में x पॉजिटिव y नेगेटिव होता है, ठीक है। अब इसमें दो ऐसे बिंदु भी दे देंगे, जैसे ये बिंदु इस पॉइंट के निर्देशांक दे दिए आपको P के, Q के, इनके बीच की दूरी क्या होगी, इसको यदि विभाजन कर देंगे, एक तो दूरी सूत्र होता है, विभाजन के दो अलग अलग सूत्र होते हैं, ठीक है। फिक्स है, तीन क्वेश्चन हो गए। इन तीन क्वेश्चन पे ये इतना सिस्टम यहां से लेके यहां तक का ये सारा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तीन फॉर्मूले पे है एडवांस का, लेकिन बहुत सिंपल सा टॉपिक है, ठीक है। और ये वाला त्रिभुजों की सर्वांगसमता और सरल रैखिक वाला ये मैंने आपको समझा ही दिया। तो आप इसको भी आर्ट्स वाले बच्चे भी इसको तैयार कर सकते हैं, इतना हार्ड टॉपिक नहीं है ये वाला भी, ठीक है। क्योंकि आर्ट्स वालों को ऐसा लगता है ना कि एडवांस का है तो किस टाइप से होगा या नहीं होगा, वो ज्यादा किस पे फोकस करते हैं, ओनली इस टॉपिक पे तैयार करते हैं कि बाकी सब तो हमारे बस की बात नहीं है। तो ऐसा नहीं है, आप बाकी सबको भी तैयार कर सकते हो, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट है आपका फिफ्थ वाला टॉपिक, क्षैतिज समतल आकार क्षेत्र वृत्त की परिधि और क्षेत्र पृष्ठीय क्षेत्रफल घन घनाभ गोले शंकु और बेलन का आयतन, ठीक है। ये बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड है। ये वाला टॉपिक क्या है, आपको पांच सात दस फॉर्मूले याद करने हैं, सारा उसी फॉर्मूले पे घूम फिर के उसी पे खेल है सारा, है ना। यदि आपने फॉर्मूले अच्छे से याद कर लिए तो इसके सारे क्वेश्चन सही कर सकते हो, चाहे आप आर्ट्स के हो चाहे आप मैथमेटिक्स के हो, लेकिन इसके फॉर्मूले आपने याद कर लिए तो इसमें जितने भी क्वेश्चन आने हैं ना वो सारे सोल्व कर लिए। और सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी टॉपिक में से आ रहे हैं, जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं ना, जैसे देखो 2018 में फर्स्ट शिफ्ट में 14 क्वेश्चन आए, सेकंड में भी 14 और थर्ड वाले में 7 क्वेश्चन आए, ठीक है। तो अब देखो 14 क्वेश्चन 14 क्वेश्चन बहुत मायने रखता है, ठीक है। अब देखो इसमें क्षैतिज समतल का आकार, जैसे वृत्त, परिधि और क्षेत्र, इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन बने थे, ठीक है। जैसे ये आपको सर्कल दे दिया, ठीक है। अभी मैंने बताया था कि इसको परसेंटेज से कैसे कनेक्ट करा कि त्रिज्या को पांच परसेंट बढ़ा दिया तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी, त्रिज्या को पांच परसेंट कम कर दिया तो क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि कमी होगी, इस टाइप से। और त्रिज्या खंड वगैरह का क्षेत्रफल इस टाइप से, ये त्रिज्या इतनी है, इसका ये इतने डिग्री का कोण बन रहा है तो इस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल कितना होगा। एक तो इस टाइप के क्वेश्चन दिए, परिधि क्षेत्रफल पे क्वेश्चन दिए, और घन घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये जो तीन चीजें हैं, देखो एक तो घन दे रखा आपको, एक घनाभ है आपके सिलेबस में, एक गोला, शंकु और बेलन, एक दो तीन चार और पांच, इन पांच के फॉर्मूले याद करने, और तो कुछ है ही नहीं भी नहीं, ठीक है। शंकु का छिन्नक वगैरह अपने है नहीं, तो सिंपल है, पिरामिड भी नहीं है अपने, तो सिंपल सिंपल पांच है, घन, घनाभ, गोला, शंकु और बेलन, ठीक है। हर एक के तीन फॉर्मूले होते हैं, फिफ्टीन फॉर्मूले बनेंगे टोटल। तो ये कुल पंद्रह फॉर्मूले याद करने से अपने कितने क्वेश्चन सही हो सकते हैं, चौदह क्वेश्चन सही हो सकते हैं, ठीक है। तो आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से कर सकते हो। और इसमें यह है कि आप सिंपल सा फॉर्मूला, जैसे किसी का वर्त का क्षेत्रफल निकालना, डायरेक्ट आप पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला लगा के बस कैलकुलेट ही तो करना है, और इसमें ज्यादा क्या है। या ऐसे दे दिया कि इस वर्त की त्रिज्या ये है, कुछ ए दे दी, इसकी बी दे दी, इन दोनों का रेशियो बताओ, इस टाइप से रेशियो वाले क्वेश्चन भी दिए हुए इसमें। क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो आपके पीछे अनुपात समानुपात का भी टॉपिक है और क्षेत्रफल का भी टॉपिक है, तो इन दोनों को आपस में कनेक्ट करके भी बना सकते हैं ना। और एग्जामिनर को क्या चाहिए होता है कि एक टॉपिक में से क्वेश्चन ना पूछे, वो आपको चाह रहा है कि आपको नॉलेज कितना है। नॉलेज कैसे चेक हो पाएगा कि एक ही क्वेश्चन होगा लेकिन उसमें क्या होगा कि बहुत सारे टाइप, जितना हो सकता है उस क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड बनाना। तो कॉम्प्लिकेटेड कब बनता है, जैसे सिंपल सा है तो कॉम्प्लिकेटेड, उसको सिंपल को कॉम्प्लिकेटेड बनाने के लिए क्या करेंगे, एक ही क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन ऐड कर देंगे, तभी तो कॉम्प्लिकेटेड बनेगा। अपने जब मैथ्स में अपन क्या करते हैं, सबसे पहले सबसे सिंपल पढ़ते हैं, फिर उसके बाद में उसमें कुछ ऐड करते हैं, ऐड करते हैं मतलब जो पीछे वाला उसको भी लेके चलते हैं। मैथमेटिक्स में यही तो रूल होता है। फिर जब तक लास्ट जाते हैं उसमें क्या होता है, एक्सरसाइज 1.1 वाला भी क्वेश्चन आ रहा है, 2.2 वाला, 1.2 वाला भी आ रहा है, और लास्ट जाके सारा जब 1.1 आएगी, 2 आएगी, 3 आएगी, तब जाकर अपन 1.4 कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि 1.4 वाले क्वेश्चन क्या है, हार्ड है, और उसमें 1.1, 2 और 3 सबका नॉलेज चेक करने के लिए 1.4 बनाई गई है। तो मैथ्स में यही है, यदि कोई क्वेश्चन हार्ड बन रहा है, इसका क्या मीनिंग है कि उसमें जो पुराने टॉपिक्स हैं उनको भी ऐड किया हुआ है, उनका नॉलेज भी आपको साथ लेके चलना है, तब जाके आप उस क्वेश्चन को कर पाओगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको फिक्स फॉर्मूले याद करके आप अच्छे से कर सकते हो। और ये सबसे सिंपल टॉपिक है आपके, और क्वेश्चन भी ज्यादा आ रहे हैं, कितने 14 क्वेश्चन आ रहे हैं इसमें से, ठीक है। तो और मैं ये आपको सारे पिछले पुराने जितने भी पेपर है उनको सोल्व भी कराऊंगा। मैथमेटिक्स के जितने जिस टॉपिक में से क्वेश्चन आए हुए हैं उस टॉपिक को जब अपन पढ़ेंगे तो उसके साथ में उन क्वेश्चंस को लेके भी चलेंगे, और ये भी करेंगे कि इस बार किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं उस टॉपिक में से, डिजिट चेंज होगा और क्या क्या चेंज हो सकता है, और उसमें उस क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड कैसे बनाया। जैसे सिंपल तो दे दिया, क्या पता इस बार थोड़ा उसको कॉम्प्लिकेटेड बना दिया जाए, तो उस सिंपल से कॉम्प्लिकेटेड किस किस टाइप से बन सकता है, जितने टाइप होंगे उन सबको अपन करेंगे, ठीक है।
अब देखो नेक्स्ट क्या है आपका, कोण और उनके माप, ठीक है। न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात, त्रिकोणमितीय सर्वसमिका, ऊंचाई दूरी की सामान्य समस्याएं, ये आपके टेंथ क्लास का टॉपिक है, ट्रिग्नोमेट्री वाला, जिसको अपन त्रिकोणमिति बोलते हैं ना। अब इसमें आपको एक तो देखो डिग्री रेडियन वो थोड़ा इलेवेंथ में आ जाता है, लेकिन उसका भी एक क्वेश्चन दिया हुआ था, तो सिंपल है, वो ज्यादा हार्ड नहीं है। पाई अपॉन एक सौ अस्सी इंटू इस टाइप से डिग्री माप में चेंज करने वाला है, तो वो दो फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। सर्वसमिका तीन होती है, sine square theta plus cos square theta one, one plus tan square sec square theta, उस टाइप से वो तीन याद करनी है। और साइन थीटा कोस थीटा के वो वैल्यूज किस टाइप से निकालते हैं, जो अपन ने सीखा था ना छोटी क्लासेस में टेंथ में, लाल बटा कक्का वाला, वो फॉर्मूला याद करना, उस पर हो जाएगा ये, ठीक है। और ये जो दे रखा है आपको कि ऊंचाई दूरी वाला, इसमें से आपको एक एक क्वेश्चन दिया हुआ है, हर एक एग्जाम में एक एक क्वेश्चन है, बाकी एक क्वेश्चन इस ट्रिग्नोमेट्री के इस वाले पार्ट में से दिया हुआ है। एक क्वेश्चन क्या बनता है इसका, जैसे ये पेड़ है, ये इसकी छाया है, तो ये इससे लंबाई कितनी हो जाएगी, जैसे ये पेड़ था, ये यहाँ से टूट गया, तो ये टोटल पेड़ की लंबाई क्या होगी, ये उन्नयन कोण अवनमन कोण, इस टाइप से चेक करने वाला, ठीक है। तो इसमें से आपके ज्यादा क्वेश्चन नहीं आ रहे, दो तीन, इसमें दो क्वेश्चन आए थे, इसमें तीन आए थे, इसमें पांच क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो इस टॉपिक को आप कर सकते हो, लेकिन इतना कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं है, दो तीन पांच फॉर्मूले याद करोगे एक क्लास में आप इसको अच्छे से कर सकते हो, ठीक है, लेकिन उसका रिवीजन भी करना पड़ेगा आपको। नेक्स्ट है आपका आंकड़े, प्रतिनिधित्व के आंकड़े, केंद्रीय प्रवृत्ति का माप, मापन, औसत विचलन, मृत्यु आंकड़े और सूचकांक, ठीक है। ये आपके स्टैटिस्टिक्स का है, जो माध्य बहुलक वगैरह आपने नाम सुना होगा ना, एक होता माध्य, माध्यक और बहुलक, ये जो तीन चीजें होती, एक इसमें विचलन भी होता, उस पर भी एक क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। ये इलेवेंथ का पार्ट है, लेकिन ठीक है दे देते कभी कभी। तो ये जो चीजें हैं माध्य, माध्यक और बहुलक, ये वाला टॉपिक है। और इसमें जो ये जो है आंकड़े वाला, इसमें तो क्या है कि इसको परसेंटेज से कन्वर्ट कनेक्ट कर देते कि जैसे ये वृद्धि दर थी तो ये कमी दर थी, तो इसमें कितना परसेंट चेंज हुआ, कितने प्रतिशत कम हो गए, कितने परसेंट बढ़ गए, तो परसेंटेज आप नॉर्मल निकालना जानते हो और वो इजीली हो जाता है। और इसमें केंद्रीय प्रवृत्ति वाला माप में जैसे वो आपको इस टाइप से एक सर्कल दे देते हैं, फिर उसमें ये इतना खर्च इस पे हुआ, ये स्टडी पे खर्च हुआ, ये आपके दैनिक दिनचर्या पे खर्च हुआ, तो बचत क्या हुई, इस टाइप से जो 360 डिग्री पे चेंज करके एंगल चेक करते हैं। एक जो आपके ग्राफ बना के देते हैं इस टाइप से, ठीक है, ग्राफ देते हैं ना इस टाइप से, दंड आरेख, ठीक है, ये वाला भी इसी से रिलेटेड है। अब इस पे तीन तीन क्वेश्चन आएंगे, यदि माध्य माध्यक बहुलक में ये तीन फॉर्मूले याद करने और ये सिंपल सा है, ये दो चीजें और देखनी है, ठीक है। तो इन सबको करके आप यदि इन सबको तैयार करते हो, हर एक चीज को जैसे जैसे बताया जाएगा उस टाइप से तैयार करते हो, तो आप ना करते हुए भी मतलब तैयार करते रहोगे साथ साथ में, तो आप 50 में से 50 मार्क्स ला सकते हो इजीली। और इतना कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड पेपर नहीं आता, सिंपल सा पेपर आता है, ठीक है। आप पुराने पेपर्स उठा के देख लो, इतनी ज़्यादा टफ नहीं है। यदि आप थोड़ी बहुत उनको रेगुलर टाइम देके, जैसे हर एक चीज़ को अपन टाइम देते हैं ना कि मैथ्स को एक घंटा देना है रोज का या दो घंटा देना प्रैक्टिस के लिए, पढ़ना अलग चीज़ है, प्रैक्टिस करना अलग चीज़ है। जैसे अपन पढ़ते तो दिन भर रहते हैं, लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं होता है, ठीक है। कि प्रैक्टिस कितना कर रहे हैं अपन, जैसे आज अपन ने कुछ टॉपिक पढ़ा, आज अपन ने प्रतिशत वाला टॉपिक पढ़ा, तो उस पर अपन खुद से कितने क्वेश्चन कर पा रहे हैं। जैसे अपन ने कुछ प्रैक्टिस सेट ओपन किया, उसमें से अपन पचास क्वेश्चन है, उसमें से अपन कितने सही कर पा रहे हैं, तो वो अपनी होगी कि अपन ने कितने किए और अपनी प्रैक्टिस कितनी हो पा रही, तो वो होता अपना कि अपन कितना सही कर पा रहे हैं, ठीक है। इस टाइप से आप प्रैक्टिस करके आप अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकते हो। और बाकी रेगुलर आपको क्लासेज मिलती रहेगी, और उस क्लासेज में यह रहेगा कि जैसे पुराना किस टाइप से आया था और नया क्या आ सकता है, नया क्या भी नहीं कि किस किस टाइप से आ सकता है। जैसे आपको इस टाइप से एक टाइप से क्वेश्चन बन सकता है, तो अब इस टाइप के और कितने अलग अलग टाइप से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे आपको एक टाइप का तो दे दिया, उस टाइप से रिलेटेड कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, उस टाइप के भी सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे, पुराने क्वेश्चंस भी करवाए जाएंगे जितने भी आपके एग्जाम में आए हुए हैं एलडीसी वाले में, और पुराने पेपर्स भी सोल्व करवाए जाएंगे। और बाकी मैंने आपके सामने ये स्ट्रक्चर बता ही दिया कि किस पेपर में से कितने क्वेश्चन किस किस टाइप से और कितने कितने क्वेश्चन आए थे, ठीक है। आपको कोई भी टॉपिक और कोई भी छोटा सा पार्ट भी नहीं छोड़ना इसका, ठीक है। जैसे ये लॉगरिथम है तो ये भी नहीं छोड़ना, ये साधारण ब्याज है तो ये भी नहीं छोड़ना, मतलब एक भी पॉइंट इसमें से छोड़ के नहीं चलना है, ठीक है। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो आप कर नहीं सकते, सारी चीजें ईजी है, है ना। जैसे बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि मैथ्स थोड़ा इजी नहीं है और हार्ड है, हमारे से होता नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपने देखा होगा कि आप कभी क्रिकेट खेलते हो तो फर्स्ट दिन तो सब चीज़ें नहीं हो पाती ना, तो अपन क्या करते हैं, रोज प्रैक्टिस करते हैं उस चीज़ की। आजकल बच्चे बहुत सारे मोबाइल में गेम खेलते हैं, तो आप फर्स्ट दिन में पहला स्टेप, ऐसा तो है नहीं कि फर्स्ट से लेकर लास्ट स्टेप तक कवर हो चुका है, नहीं हुआ ना, तो अपन क्या करते हैं, रोज प्रैक्टिस करते हैं। पहले देखो मोबाइल में एक छोटा सांप वाला गेम आता था, अपन उसको सांप वो ऐसे गोली खाता था, तो उसको अपन करते थे करते रहते थे ऐसे, तो फिर बहुत बड़ा सा सांप बन जाता था। तो वो कब बनता था, जब अपन उसको प्रैक्टिस करते रहते थे। तो मैथमेटिक्स एक प्रैक्टिस का सब्जेक्ट है, यदि आप उसको रोज टाइम दोगे, आपकी चीज कोई भी चीज तब बनती है यदि आप उसको रोज टाइम देते हो, तो हर एक चीज को टाइम देने से बनती है। तो आपको मैथ्स को भी यदि आप टाइम दोगे तो मैथ्स आपको आने लग जाएगी, इतना हार्ड नहीं है जितना आप इसको सोचते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक आप अपनी तैयारी रेगुलर रखिए।